ये अव्यक्त इशारे सर्व प्राप्ती संपन्न बेगंपुर के बेफिक्र बादशा बनो, सोलह, जो मुर्ली धर बाप की मुर्ली सुनकर अतींद्र या सुख के जूले में जूलते हैं, उन्हें मुर्ली के सास से अविनाशी दुआ की दवा मिल जाती है, वे तंदुरुस् मस्ती में मस्त हो बेपरवाह बादशा बन जाते हैं, वे स्वयम को बाप के सर्व खजानों के मालिक, स्वराज्य अधिकारी बेगंपुर का बादशा अनुभव करते हैं, संगमयुग पर ही बड़े ते बड़े बादशाहों की सभा लगती है, किसी भी युग में इतने ब आदशाहों की सभा नहीं होती है,